ठीक है बच्चों, एक छोटा सा क्वेश्चन यहाँ पे हम लोग लेते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है कि what is the percentage change, ठीक है, what is the percentage change in length of 1 metre rod if its temperature changes by 100 degree Celsius, ठीक है। Also it is given that alpha for iron, alpha आपको याद होगा क्या नाम लिया था हमने अल्फा के लिए बेटा, alpha is linear thermal expansion coefficient, तो वो दिया हुआ है हमें two into ten to power minus five, ठीक है, पर डिग्री सेल्सियस। तो बच्चों हमसे क्या पूछा गया है, परसेंटेज इंक्रीज। परसेंटेज इंक्रीज अगर मैं बोलूं तो परसेंटेज चेंज इन लेंथ अगर कोई पूछे तो देखो एक जनरल फॉर्मूला होता है किसी भी चीज में अगर आपको परसेंटेज चेंज निकालना होता है तो आप क्या लिखते हो, चेंज, चेंज इन लेंथ, ठीक है, और डिवाइड कर देते हो आप किस चीज से, यहाँ पे लेंथ से। इसको मैं ओरिजिनल लेंथ लिख रहा हूं, ओरिजिनल लेंथ लिख देता हूं, ठीक है, change in length upon original length into अगर 100 कर दें तो ये हमारे लिए परसेंटेज चेंज इन लेंथ हो जाएगा। कहने का मतलब क्या हुआ, delta L upon L naught into 100, ठीक है। कुछ लोग एल नॉट को एल ओ भी पढ़ते हैं, वो भी हमारे लिए एडवांटेजियस है, ओरिजिनल लेंथ एल नॉट। चलो तो हमें ये निकालना है, इस क्वांटिटी को हमें फाइंड करना है with the information that we already have. फॉर्मूले से क्या कर सकते हैं हम लोग, परसेंटेज चेंज निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास एक फॉर्मूला है चेंज इन लेंथ निकालने का, चेंज इन लेंथ अगर हम याद करें अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा change in length is equal to क्या होता है, delta L is equal to हमने देखा वो क्या होता है, alpha L naught delta T. तो आप क्या करो यहाँ पे भैया, delta L upon L naught calculate कर लो, ठीक है। ये फ्रैक्शनल चेंज इन लेंथ कहलाता है वैसे तो, और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, अल्फा डेल्टा टी। तो बच्चों ये अगर मैं यहां से उठा करके एक्चुअल अपने परसेंटेज चेंज के फॉर्मूले में रख दूं तो हमारा आंसर आ सकता है। तो बेटा यहाँ delta L upon L naught की जगह मैं अल्फा डेल्टा टी रख देता हूं, अल्फा डेल्टा टी, ठीक है, इंटू हंड्रेड। मैंने क्या किया बच्चों, delta L upon L naught की वैल्यू अल्फा डेल्टा टी होती है और उसे उठाकर अपने परसेंटेज चेंज इन लेंथ के फॉर्मूले में रख दिया। Now what I am going to do is I am just going to put the values from the question. Alpha की वैल्यू हमें यहाँ पे कितनी दी हुई है, two into ten to power how much, minus five. बेटा डेल्टा टी की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे लिए, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, तो इसको मैं हंड्रेड पुट कर देता हूँ और परसेंटेज के लिए एक और हंड्रेड हमारे पास यहाँ पे है। ये टेन टू पावर फोर है और ये ten to power minus five है, ठीक है। तो एक ten to power minus one बच जाएगा, that is zero point two metre हमारे लिए क्या आ जाएगा, सॉरी परसेंटेज चेंज है ये, तो परसेंट का जो वैल्यू आया परसेंटेज चेंज इन लेंथ वो कितना आया, जीरो पॉइंट टू परसेंट, ठीक है बच्चों। तो I hope this question is clear to you. अब हम लोग आगे चलते हैं और नेक्स्ट बात हमारे लिए क्या है, Thermal Expansion, ठीक है। तो ये हम और आगे बढ़ाते हैं और इसमें जो सुपरफिशियल एक्सपेंशन है उसकी बात को भी समझने की कोशिश करते हैं, जिसको मैंने बताया कि आप लोग इसको एरियल एक्सपेंशन भी बोल सकते हो, ठीक है। एरियल एक्सपेंशन का मतलब क्या हुआ, expansion in surface area, areal expansion, ठीक। देखो बच्चों, जैसे सपोज करो कि एक लो टेम्परेचर पे रखी हुई बॉडी थी, ठीक है, इनिशियली उसका टेम्परेचर टी है, ठीक। इस समय पर बेटा उसका एरिया एग्जैक्टली कितना है, ए है। चलो मैं इसको ए नॉट ले लेता हूं, ठीक है। और बेटा फाइनली जब उसका टेम्परेचर क्या हो गया, टी प्लस डेल्टा टी, ठीक है, उसका जो नया टेम्परेचर हो गया है टी प्लस डेल्टा टी, तब उसका एरिया क्या हो गया, A naught plus delta A, ठीक है, उसका एरिया क्या हो गया, A naught plus delta A. अब ये डेल्टा ए कौन सा एरिया है एक्चुअली, जो इंक्रीज इन एरिया है। आप देख रहे होंगे इसके चारों तरफ एक बॉर्डर दिख रही है आपको, तो एक्चुअली ये जब एक्सपैंड हुआ होगा तो अपने चारों तरफ इसने क्या किया, पूरा एक्सपैंड होने पर एक्स्ट्रा एक एरिया आ गया। उस वाले एरिया को ये शेडेड पार्ट जो है, मैं इसको शेड कर देता हूं एक बार आपके लिए, इतना जो इंक्रीज्ड एरिया है बच्चे, ठीक है, इस पार्ट को ही हम क्या बोल सकते हैं, डेल्टा ए बोल सकते हैं। गॉट इट? तो A one is the area of solid at T one, ठीक है। मान लो पहले इनिशियल टेम्परेचर क्या था, टी वन था, बाद में टी टू हो गया जब डेल्टा टी से बढ़ा दिया तो एरिया ए टू बन गया। इन दोनों का जो डिफरेंस है वही क्या है, इंक्रीज इन एरिया। तो जो फाइनल एरिया हमने ए टू बोला है, ठीक है, वो क्या हो जाएगा इस बार, A one plus, A one one plus beta delta T. ये कहाँ से आया इस बात को हम समझते हैं, ठीक है। मैं पहले वाले स्लाइड पे जाता हूं और यहां पे थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देता हूं। देखो, increase in area, increase in area बच्चों जैसे लेंथ में किया था एग्जैक्टली वैसा ही है। डेल्टा ए जो होगा वो प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, increase in temperature delta T. Delta A जो होगा वो किस पे प्रोपोर्शनल होगा, ओरिजिनल एरिया ए नॉट, और डेल्टा ए फाइनली किसके बराबर आता है, beta A naught delta T पर, ठीक है। ए जो है उसमें जो इंक्रीज है डेल्टा ए, उसकी वैल्यू क्या आती है, beta A naught delta T. यहाँ पे बीटा क्या है बेटा, एरियल Thermal Expansion कोएफिशिएंट, ठीक है। ये क्या हो गया हमारे लिए, एरियल Thermal Expansion कोएफिशिएंट। तो वहीं से ये चीज भी आई है, कैसे आई है वो मैं शो करता हूं। देखिए डेल्टा ए की वैल्यू हमने क्या कैलकुलेट की बच्चे, बीटा, फिर ओरिजिनल लेंथ और चेंज इन टेम्परेचर। तो फाइनल एरिया क्या आ जाएगा, A dash is equal to A naught plus delta A, ठीक है, डेल्टा ए और ए नॉट तो ठीक है, डेल्टा ए की वैल्यू ऊपर से लिख देता हूं beta A naught delta T. अगर ए नॉट कॉमन ले लूंगा तो क्या आएगा, one plus beta delta T, वही इन्होंने किया है। ए फाइनल, ये जो ए टू देख रहे हो ये फाइनल हो गया, ए वन जो देख रहे हो वो इनिशियल हो गया। तो फाइनली क्या वैल्यू आई हमारे सामने, ये आ गई A two is equal to A one, one plus beta delta T, ठीक है। इस बात को भी समझ के रखिए, ठीक है। जब आप याद करो, अगर लेंथ की बात करते तो यहाँ एल नॉट आता था और यहाँ अल्फा आता था, अगर एरिया में आ गए तो यहाँ ए आ गया और यहाँ बीटा आ गया। लेंथ के लिए अल्फा था, एरिया के लिए बीटा है, और सिमिलरली अगर वॉल्यूम में जाएंगे तो गामा आ जाता है, वो भी हम बहुत ही थो-, अ, छोटे टाइम में देखते हैं।
ठीक है, यहाँ पे बीटा मैंने बोला था क्या एरियल एक्सपेंशन का कोएफिशिएंट है या फिर कह सकते हो सुपरफिशियल एक्सपेंशन का कोएफिशिएंट है। ठीक है, एक क्वेश्चन है जो एरियल एक्सपेंशन पे हम सॉल्व करते हैं, इसको देखिए ध्यान से। ये क्या कहता है, अ प्लेन लैमिना, लैमिना का मतलब क्या हुआ, एक सरफेस है बच्चों, ठीक है, हैज एरिया 2 मीटर स्क्वायर, एक एरिया है जिसका जो एरिया है वो पहले से दिया हुआ है हमें और उसकी वैल्यू क्या है, 2 मीटर स्क्वायर है, और वो किस टेम्परेचर पे रखा हुआ है, 10 डिग्री सेल्सियस पे। मतलब उसका एरिया जो दो मीटर आप, 2 मीटर स्क्वायर आपको दिया हुआ है, ये किस टेम्परेचर पे है, 10 डिग्री सेल्सियस पे उसका एरिया है। अब क्या करते हैं, हमसे पूछा गया then what is its area at 110 degree Celsius, ठीक है, its superficial expansion coefficient is, its ex-, uh, superficial expansion coefficient is 2 into ten to power minus five degree Celsius, ऐसा पूछा गया है। ठीक है, अब देखो हुआ क्या होगा कि अगर एक एरिया रहा होगा ऐसा, ठीक है, शुरू में क्या था इसका एरिया 2 मीटर स्क्वायर, जब इसका टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो इसके एरिया में थोड़ा सा इंक्रीज आया होगा, ठीक है, और वो कितना हम कहते हैं कि ये डेल्टा ए है। ठीक, तो अगर फाइनल एरिया आपसे पूछा गया है, क्या पूछा है उसका एरिया फाइनल, तो A dash is equal to हम क्या लिख सकते हैं, A naught one plus alpha delta T. ठीक है, ए नॉट मतलब क्या हो गया, ओरिजिनल एरिया हो गया उसका किसी टेम्परेचर पे, जहाँ भी आपको पता है। तो मैंने बोला भाई हमें पता है 10 डिग्री सेल्सियस पे कितना है, तो ये है 2 मीटर स्क्वायर, तो यहाँ 2 पुट कर देता हूँ। 1 प्लस अल्फा की वैल्यू अगर आप ध्यान से देखो ये दी हुई है, तो यहाँ पे अगर एरिया लिख रहे थे तो अल्फा मैंने गलत लिखा है बच्चे, यहाँ बीटा लिखना चाहिए था, राइट। लीनियर एक्सपेंशन निकालने के लिए अल्फा यूज करेंगे, और अगर एरियल, एरियल एक्सपेंशन देख रहे हो तो बीटा। तो यहाँ पे बीटा की वैल्यू हमें कितनी दी हुई है, two into ten to power minus five बच्चे, और डेल्टा टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, final temperature minus initial temperature. Final है 110, इनिशियल है 10, तो 100 ये आ गया। ठीक है, अगर इसको कैलकुलेट करें तो ये आ जाएगा two one plus two into ten to power minus three.
ठीक है, टू, फिर अंदर जाते हैं, यहाँ क्या आ जाएगा one plus zero point zero zero two, ठीक है, तो इसको कैलकुलेट करते हैं अगर, तो ये कितना आता है बेटा, two point zero zero four metre square. ये आ गया हमारे सामने ए डैश। ध्यान से देखो, पहले कितना था इसका एरिया, टू था, अब ये टू से बढ़ के कितना हो गया है, two point zero zero four metre square हो गया। ठीक है, I hope you have understood.